पहला धमाका दूसरा धमाका तीसरा धमाका एक ही सर्जकल स्ट्राइक में हेजबुल्ला ने फोर डाली इसरेल की तीन आख पहली आख दूसरी आख हेजबुल्ला ने मिसाइल अटेक करके इसरेल की तीन आखों को फोर दिया ये मेरान एयर सेविलेंस बेस है और यहाँ इसरेल के रेडार और कमुनिकेशन सिस्टम थी जिससे वो लेबनान में हेजबुल्ला पर नजर गड़ाए रहता था अब सैटेलाइट तस्वीर की मदद से इस लोकेशन को समझे लेबनान बॉर्डर पर ये हैं इसरेल की तीन आख यानि तीन गलोब रेडार और साथ में हैं इसरेल के कमुनिकेशन टावर ये मेरान एयर सर्विलेंस बेस है जिससे तयार करने में इसरेल ने अर्बों रुपए खर्च किये थे यही वज़े है कि लेबनान के हिजबुल्ला ने इसे अपना सौफ टार्गिट बनाया बेरूत में हमास के टिप्टी चीफ साले अल अरूरी की मौत के बाद यह हिजबुल्ला का इसरेल पर सबसे बड़ा हमला है यह इसरेल के बहुत ही सीक्रेट बेस पर बहुत बड़ा हमला है एक तरह से हिजबुला ने इसरेल के सीक्रिट बेस को मिट्टी में मिला दिया है अब तक डरा हुआ लग रहा था हसन नस्रला लेकिन अब लग रहा है कि शुरू हो चुका है अरूरी का बदला इसरेल पर तूट रहा है हिजबुला हसन नसरला को पहले बैकफूट पर देखा गया अरूरी कि मौट किबाद हसन नसरला की जोबन में वो तीकाफन नहीं था जिसकी इस्राइल को अमीड थी लेकन अब हेजबूला ने अपना सबसे खदरनाग अटेक करके इस्राइल को सोचने पर मजबूर कर दिया है जहीं होता है, बैसी इसकी बैस्राइल थी करिस्द नसरला के जन्यदे काफना सब्सक्राइल अध्यबल्या में एकट थी क τους फजल्डवन गया थीज़नें लो מסजरेप उल्ह थी किस्पूरेड़़ एकल बैरी रकेट सब्सक्राइल तकफ नो तो नमशी लिध लिद्क भूब्नान और एज्रेल के मौत वाले बौर्डर पर हिजबूला का पूरा कंट्रूल है हिजबूला अब सी ऐसी मिसाईल फायर कर रहे जिस क्यागे इस्रेल के ट्रेंक अपनी दूप रगड़ते हुए नज़रा है हिजबुला ने निकाली हैं तीन बहुत ही खतरनाक एंटी टैंक मिसाइल और मल्टी बैरल रॉकेट लॉंचर ये मिसाइल इरान से सप्लाई की जाती रही है और ऐसी मिसाइलों का हिजबुला के पास बहुत बड़ा जखीरा है हिजबुल्ला तीन तरह की एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल इस्तिमाल कर रहा है ये है कौर इसकी रेंज पांच किलोमीटर तक है ये रूस की मिसाइल है लेकिन अब इरान इसका देशी वर्जन देहलाविया तैयार कर चुका है और असी बहुत सी मिसाइल अब हिजबुल इरान तैयार कर रहा है और उसने हिजबुल्ला को सप्लाई की है तीसरी है 85 कॉनकॉर्स रेंज 4 किलोमीटर ये भी रूस ने बनाई है और अब इरान में ये तोसान नाम से तैयार की जाती है इन्ही मिसाइलों से हिजबुल्ला ने इस्रेयल के मेरान एयर सर्विलेंस बेस पर हमला किया है ये तीनों मिसाइल बहुत हिगातक है और जिस तरह से इन्होंने इसरेयल के अड़े उड़ाए है उससे ये बात साबित हो जाती है हिजबुल्ला का दावा है कि उसका हर हमला इसरेयल को मोटोर जवाब में बताया जा रहा है कि हिजबुल्ला ने इस अड़ को उड़ाने के लिए 60 से ज्यादा मिसाइल फायर की हैं और सभी अपने टार्केट पर लगी ये मेरान एयर सर्विलन्स बेस के अंदर की तज़्वीरे हैं जिन्हें बहुत ही सीक्रेट माना जाता है ये बेस 1967 में बनाया गया था ताकि लेबनान बॉर्डर पर नजर रखी जा सके इसका कंट्रोल इसरेल की एरफोर्स के पास है इस बेस से हवाई टार्गेट को भी ट्रैक किया जाता रहा है और रॉकेट और तोप के गोलों को भी ट्रैक किया जाता है ताकि लेबनान प्रत्री इस्रेल के बीट जो बॉर्डर है वहां तनाव बहुत ज़ादा है, कब, कहां बम फटेगा, कहां धमाका होगा, ये या तो हिजबॉल्ला जानता है या फिर इस्रेल की सेनी, वैसे यहां के लोगों को भी बता है कि बहुत जल्दी युद्ध का एपीसेंटर घाजा से निकल कर लिबनान तक पहुँच सकता है यहां तैनात संयुक्त राश्ट की सेनाई भी अलर्ट मूड पर हैं लगातार पिट्रोलिंग हो रही है हमास के डिप्टी चीफ साले अल-अरूरी की मौत के बाद हिजबॉल्ला के सामने बस दो ही विकल्प है या तो उसे मरना होगा या उसे मारना होगा यही वज़ा है कि हिजबॉल्ला ने इस्रेल के अट्टों को टार्गेट करना तेज कर दिया है इस वक्त पश्य मेश्या में युद्ध की जो आग लगी होई है गाजा पर बंबारी के बीच हमास और इस्रेल के बीच जिस तरह की टक्कर हो रही है उसमें अब नया खत्रा इस्रेल और लबनान बॉर्डर का भी है यहां भढ़के शोले अब युद्ध की इस आग को दस गुना भढ़का सकते हैं और अब दुनिया में सिर्फ चार लोग इसे कंट्रोल कर सकते हैं पहले हैं इस्रेल के प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहू दूसरे हैं इरान के राश्रपती इब्राहिम रईसी तीसरे हैं अमेरिका के राश्रपती जो बाइडन और चौते हैं यॉर्प से लेकर अमेरिका तक सबको हिला देने वाले रूस के राश्रपती व्लाते मिर्फुत है इस स्वक्त सबसे जादा एक्टिव इरान है खास कर किर्मान में आतंकी धमाकों के बाद एरान ने हजबुल्ला और यमन के हुथी वे द्रोहियों को चौकनना रहने के लिए कहा है एरान ने इन दोनों मिलीशिया तक पहले ही एतने हत्यार पहुचा दिये हैं कि अगर इस्राइल ने घाजा पर बंबारी नहीं रोकी तो हैजबुल्ला और होथी दोनो इस्राइल पर बंबान कर पर सकते हैं ये बार नेतनियाहू भी जानते हैं जब से साले, अल-अरूरी को अज्राइल ने ड्रॉन स्ट्राइक में मारा है, तनाव बहुत जादा फाल गया है. ये ड्रॉन स्ट्राइक बेरूत के दहिया इलाके में हुई, जिसे हिजबुल्ला का बढ़ बाना जाता है. दहिया में जब साले, अल-अरूरी को जब हमास के ओफिस के करीब देखा गया, तब इस्राइल का ड्रॉन मौत बनकर तूट पड़ा. इस हमले में साले, अल-अरूरी के अलावा पांच और लोग मारे गए, जो हमास के ही अधिकारी थे. सवाल है कि क्या अरूरी की मौत का बदला अब सीधा युद्ध होगा, जिसमें बड़ी लड़ाई इस्राइल और हिजबॉल्ला के बीच होगी. ऐसा युद्ध जिसमें इस्राइल की तरफ होगा, अमेरिका, जबकि हिजबॉल्ला की मदद करेगा एरान. हाला कि मैंने मन नेतनियाहो इससे पहले ही बेरूत को घाजा बनाने की धम की दे चुके हैं. देखा जाए तो हिजबॉल्ला वो संगठन है, जिसे एरान से पूरी मदद मिलती है. और एरान हिजबॉल्ला को इस्राइल के खिलाफ एक बड़े हत्यार के दोर पर इस्तेमाल भी करता है. लेकिन इस्राइल ने अगर हिजबॉल्ला का हाल हमास जैसा करने का फैसला किया, तो लेबनान में वर्ष 2006 वाले युद्ध की तबाही दोराई जा सकती है. 2006 में हिजबॉल्ला और इस्राइल के बीट 34 दिन तक युद्ध चला था. तब इस्राइल के 121 सैनिकों को मिला कर 160 लोग मारे गए थे, जबकि हिजबॉल्ला के 2500 लड़ाकों समेथ लेबनान के 1200 लोगों की मौत होई थी. हम अपनी वीडियो लाइब्रेरी से 17 वर्ष पहले लड़े गए इस युद्ध की तज़वीरें निकाल कर लाएं हैं, ताकि इस बात का अंदाजा लगाया जा सके. लेबनान का वही हाल कर सकता है जो इस बार गाजा का कर रहा है. इसलिए हिजबुल्ला को नेतनियाहू की धमकी को बहुत गंभीरता से लेना होगा, क्योंकि इसरेल अब बेरूत को दूसरा गाजा बना देगा. ये वो साफ साफ कह रहा है. इसरेल जानता है कि अरूरी की मौत ने उसका एक दुश्मन खत्म किया है. लेकिन कई और दुश्मन उसके खिलाब तैयार हो चुके हैं. हमास के चीफ इसमाईल हानिया ने भी कह दिया है कि इसरेल को अरूरी के मॉर्डर की कीमत चुकानी होगी. अरूरी की मौत से इसरेल के तीन बड़े दुश्मनों को बहुत जोरदार जटका लगा है. पहला जटका हमास को लगा है. क्योंकि साले अल-अरूरी इसमाईल हानिया के बाद हमास में दूसरा सबसे बड़ा नाम था. दूसरा जटका इरान को लगा है. क्योंकि साले अल-अरूरी ने ही सीरिया में युद्ध को लेकर हेजबुल्ला और इरान के साथ हाय मतभेद को दूर किया था तीसरा बहुत बड़ा जटका हेजबुल्ला को लगा है क्योंकि इसरेल ने बता दिया है कि अब वो लेबनान की राजधानी बेरूत और हसन नस्रूला के गड़ को टार्गेट करने से पीछे नहीं हटेगा इस सुख्त घाजा के बाद वेस्ट बैंक में भी युद्ध के हालात बनते नजर आ रहे हैं सालेह अल-अरूरी की मौत के बाद वेस्ट बैंक में प्रदर्शन शुरू हो गए है सडकों पर हजारों लोग इसरेल के खिलाप उतर आए है हालात ऐसे हैं कि इसरेल को अब अपनी ड्रोन फोर्स को वेस्ट बैंक के उपर एक्टिव करना पड़ा है देखा जाए तो वेस्ट बैंक इसरेल के खिलाप पांचवा मोर्चा है इससे पहले घाजा के लड़ाई है हिस्बुल्ला से लड़ाई है हूथी से युद्ध का खत्रा बढ़ता जा रहा है इराक में इरान समर्थित हश्द अल शाबी ने अमेरिका के छेकानों पर हमले बढ़ा दिया है अरूरी की मौत के बाद ये मोर्चे और मजबूत होंगे इसमें कोई शक्त नहीं ये युद्ध फैला तो समझ लीजे कि बहुत से देश इसकी चपेट में आ जाएंगे